जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल SG STUDY पे। फाइनली दोस्तों, Indian coastguard Navik DB/GD यांत्रिक का जो नोटिफिकेशन है वो आउट हो गया है। नोटिफिकेशन को हमने ओपन कर लिया। एक एक चीज़ आप लोगों को डिटेल में बताएंगे। फॉर्म कब से फिलअप हो रहा है, लास्ट डेट क्या रहने वाला है, इसके लिए Eligibility कंडीशन और सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रखा गया है, एज लिमिट क्या है, A to Z syllabus syllabus सब कुछ बताएंगे। वीडियो को पूरा देखिएगा और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। और इंडियन कोस्ट गार्ड के बेस्ट प्रिपरेशन के लिए ना चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना मेरे भाई। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं यहाँ पर जो निकाली गई है ये है दोस्तों दो बाई दो हज़ार तेईस बैच के लिए वैकेंसी निकाली गई है। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि इसका फॉर्म कब से फिलअप होगा। इसका फॉर्म जो होगा दोस्तों छह फरवरी से स्टार्ट होगा और इसका जो लास्ट डेट रखा गया है दोस्तों वो रखा गया है सोलह फरवरी दो हज़ार तेईस, ठीक है। यानी कि आप लोगों को दस दिन का मौका मिलेगा फॉर्म फिलअप करने के लिए। आप लोग क्या कीजिएगा कि शुरुआती दौर में ही फॉर्म को फिलअप कर लीजिएगा, क्योंकि अंत में ऐसा होता है क्या कि आ, साइट नहीं चल पाता और बहुत सारे बंदे फॉर्म को फिलअप नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो आप लोग शुरुआती में फिलअप ही कर लीजिएगा। अब चलिए नीचे चलते हैं। नीचे चलने के बाद सबसे पहले Eligibility कंडीशन की बात करते हैं। तो जो भी दोस्तों इंडियन जो आ, मेल सिटीजन है, ठीक है, सिर्फ मेल के लिए, वो इस आ, मतलब कि पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कौन कौन से पोस्ट के लिए निकला है? जनरल ड्यूटी यानी कि जीडी के लिए निकला है, डीबी के लिए निकला है, और शायद से यहाँ पर आ, यांत्रिक को शायद से है या नहीं है, मेरे को लग रहा है कि यांत्रिक इस बार नहीं है, ठीक है। देख लेते हैं एक बार ऊपर में देख लो, यहाँ पर general duty and domestic branch, ठीक है। अब देखो यार यांत्रिक इसके अंदर मतलब कि ऐड नहीं किया गया तो यांत्रिक हट गया, ठीक है। अब चलते हैं नीचे, नीचे आते हैं। सबसे पहले नीचे आने के बाद आप लोगों को सबसे पहले देखने को मिल जाएगा मेरे भाई एजुकेशन क्वालिफिकेशन, इसके लिए पढ़ाई क्या है। तो यहाँ पर देख लो कि नाविक जीडी के लिए दोस्तों आप लोगों को बारहवीं पास होना है और बारहवीं में आप लोग के पास मैथ और फिजिक्स होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद आप लोग किसी भी बोर्ड से, किसी भी बोर्ड से आप लोग को बारहवीं पास होना जरूरी है, ठीक है। ये दो चीज़ आप लोग के पास होना चाहिए। कहने का मतलब है कि ट्वेल्थ आप लोग का साइंस स्ट्रीम से होना चाहिए और मैथ और फिजिक्स होना चाहिए। बात करते हैं डीबी की। डीबी में आप लोग का दोस्तों दसवीं पास होना जरूरी है। किसी बोर्ड से अगर आप लोग दसवीं पास हो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं एज को लेकर। एज क्या रखा गया है? एज मेरे भाई रखा गया है अठारह साल से लेकर बाईस ईयर्स तक। बाकी एज में रिलैक्सेशन भी आप लोग को देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले हम लोग एज लिमिट की बात करते हैं। एज लिमिट कितना से कितना रखा गया है? देखो नाविक डीबी और जीडी दोनों के लिए दोस्तों जो रखा गया है इस बार डेट ऑफ बर्थ वो रखा गया एक सितंबर दो हज़ार एक से लेकर यहां पर इकतीस अगस्त दो हज़ार पाँच के बीच में डेट ऑफ बर्थ रखा गया है। बाकी आप लोग को इसके अंदर एज रिलैक्सेशन भी देखने को मिल जाएगा। अगर आप लोग दोस्तों हो एस सी एस टी से तो आप लोग को पांच वर्ष का एज रिलैक्सेशन देखने को मिलेगा। अगर आप लोग दोस्तों हो ओबीसी से तो आप लोगों को तीन वर्ष का एज रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो अगर आप लोग का एज लगता है कि इस इतना नहीं है, मेरा डेट ऑफ बर्थ आगे हो गया है, अगर एस सी एस टी और या ओबीसी से हो तो सर्टिफिकेट लगा के आगे बढ़ के और फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। अब चलिए नीचे आते हैं। नीचे आने के बाद पोस्ट की देखते हैं कि पोस्ट कितना रखा गया। तो पोस्ट सेम है, कोई भी चेंजिंग नहीं है पोस्ट के अंदर में। 225 पोस्ट आप लोग को यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं यहाँ पर नाविक जीडी के लिए। वही बात करते हैं डोमेस्टिक ब्रांच के लिए तो 30 पोस्ट यहाँ पर कर दिया गया है, 12 यहाँ पर जनरल वालों के लिए, 10 ओबीसी, 2 एसटी और 4 यहाँ पर एससी और ईडब्ल्यूएस के 2। तो टोटल यहाँ पर देख लो कि लगभग यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर ये जो है 255 पोस्ट के तकरीबन यहाँ पर निकाला गया दोनों को मिला के। अब चलते हैं नीचे, और नीचे आने के बाद आप लोगों को सबसे पहले पहले सिलेक्शन प्रोसीजर बताते हैं कि इस बार का सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है। सबसे पहले आप लोग का जो भी होगा दोस्तों यहाँ पर मेरिट जो लगेगा वो लगेगा ऑल इंडिया पे, ठीक है, India order of merit based, ठीक है। तो परफॉर्मेंस होगा जो भी स्टेज 1, स्टेज 2, स्टेज 3 और स्टेज 4 में आप लोगों का सिलेक्शन होने वाला है। सारा स्टेज को यहाँ पर बारी बारी से बताया गया कि स्टेज 1 में क्या होता है, स्टेज 2 में आप लोग का क्या क्या होता है, वो सब कुछ। पहले बात करते हैं स्टेज 1 में आप लोग का रिटन एग्जामिनेशन होता है, ठीक है। इसमें जो भी कैंडिडेट पास या फेल होते हैं वहीं से सब कुछ होता है। अगर पास हो तो फिर आप लोग को स्टेज 2 में आ, मतलब कि मौका मिलता है, ठीक है। और स्टेज 2 में मिलेगा मौका। स्टेज 2 में आप लोग का क्या होगा दोस्तों, फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा स्टेज 2 में, देख लो यहाँ पर, और उसके साथ साथ आप लोग का मेडिकल भी हो जाता है, ठीक है। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नॉर्मल जो होता है ये ये इसी में होता है। उसके बाद आप लोग का यहाँ पर जो है इनिशियल मेडिकल भी इसी के अंदर हो जाता है, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया। नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद आप लोग को देख लो स्टेज थर्ड, जिसमें कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो होता है ओरिजिनल वाला वो हो जाएगा, पास और फेल हो गए क्या होगा पूरा टोटली अच्छे तरह से डॉक्यूमेंट चेक किया जाएगा। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर फाइनल मेडिकल के लिए I N का बुलाया जाता है, सब कुछ आप लोग को मेरिट वेरिट निकल जाता है। स्टेज 4 में क्या होता है, वही ज्वाइनिंग वाइनिंग वाला खेल है, ठीक है। फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है, आप लोग 6 फरवरी से इंडियन कोस्ट गार्ड के जो ऑफिशियल वेबसाइट है Indian coast guard dot C A D C dot in पे जाके आप लोग अप्लाई कर सकते हो 16 फरवरी तक, ये चीज आप लोग को बताया गया है। अब आते हैं नीचे दोस्तों, नीचे आने के बाद सबसे पहले हम लोग थोड़ा बात करेंगे यहाँ पर कि कौन कौन से document online form fill up के लगेगा, वो नेक्स्ट वीडियोस में बताऊंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। पहले नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद सबसे पहले आप लोग को दिखाते हैं इसके अंदर में कि आप लोग को जो एग्जाम सिटी है वो एग्जाम सिटी आप लोग के घर से 30 किलोमीटर के अंदर अंदर मिल जाएगा। तो एग्जाम सिटी ज़्यादा दूर नहीं होगा, आपके स्टेट में ही होगा और आपके घर से 30 किलोमीटर के अंदर अंदर होगा। उसके बाद हम लोग बात करें दोस्तों, देखो कि सबसे पहले आप लोग का इस बार जो है स्टेज 1 जो कि एग्जाम होता है वो कब होगा, तो देख लो कि एंड मार्च 2023 में होगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग देखो स्टेज 2 जो कि मिड या मई 2023 में होगा। उसके बाद जो स्टेज थर्ड जिसमें कि आप लोग को पता होगा क्या होता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ये सब अर्लियर या मिड सितंबर में होगा। स्टेज 2 जिसमें कि physical fitness and medical वेडिकल होता है ये होगा, ठीक है। रिजल्ट आप लोग को ठीक आप लोग को यहाँ पर जो होगा दोस्तों वो कब आता है, ठीक एग्जाम खत्म होने के 30 दिन बाद आप लोग रिजल्ट आ जाता है। और आप लोग का एडमिट कार्ड है दोस्तों, ठीक आप लोग को 2 से 3 दिन पहले आप लोग प्रिंट आउट करवा पाओगे अपने एडमिट कार्ड, ठीक है। मई एंड मार्च में तो आप लोग को समझ जाओ कि मिड तक आप लोग का एडमिट कार्ड भी आ जाएगा, ठीक है। ये रिजल्ट डिक्लेरेशन को लेकर जो कि हमने आप लोग को बता ही दिया है। अब देखते हैं हम यहाँ पर, एक मिनट आप लोग रुक जाओ, ठीक है, चलो। अब देखो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग देखते हैं यहाँ पर जो अगला यहाँ पर है जो आगे जो यहाँ पर हम बात करते हैं सबसे पहले वो यहाँ पर देख लेते हैं एक मिनट, एग्जाम फी को लेकर। देखो एग्जाम फी आप लोग को लगने वाले तीन सौ रुपये, ठीक है। अगर आप लोग फॉर्म फिलअप कर रहे हो तो उसके लिए आप लोग तीन सौ पे करने पड़ेंगे, तब जाके आप इसका फॉर्म जो है फिलअप कर पाओगे। उसके बाद एग्जाम सिटी के बारे में तो बता ही दिया हूँ। अब आते हैं नीचे। नीचे आने के बाद आप लोग को सबसे पहले जो देखने को मिल जाएगा यहाँ पर इंस्ट्रक्शन इंस्ट्रक्शन नीचे नीचे आप खास कुछ है नहीं, ठीक है। तो जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ था मैंने वो चीज़ आप लोग को बता दी है। अब एक बार हम लोग थोड़ा Syllabus को लेकर डिस्कस कर लेते हैं कि इसके अंदर क्या क्या पढ़ना है आप लोग को। तो यहाँ पर आप लोग को देखने को मिल जाएगा। आते हैं थोड़ा ऊपर, और ऊपर आने के बाद आप लोग को यहाँ पे देख लो। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग डीवी के लिए। तो डीवी के लिए यहाँ पर आप लोगों को जो पढ़ना पड़ेगा मेरे भाई, सबसे पहले मैथ रहेगा, साइंस रहेगा, इंग्लिश रहेगा और रीजनिंग रहेगा और जीके रहेगा। साठ मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, पैंतालीस मिनट आप लोग को टाइम दिए जाएंगे, टोटल क्वेश्चन होंगे साठ, ठीक है। अगर पास करना है भाई तो तीस नंबर लाओगे तो अगर आप लोग जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी कैटेगरी से आते हो तो पास हो जाओगे, सत्ताईस नंबर लाओगे तो एससी एसटी से पास हो जाओगे, लेकिन आप लोग का मेरिट नहीं बनेगा। मेरिट बनाने के लिए आप लोगों को कम से कम साठ के पेपर में कम से कम पचपन आप लोग को स्कोर करना पड़ेगा, कम से कम पचास स्कोर करना पड़ेगा, तब जाके आप लोग का क्या होगा दोस्तों, आप लोग का मतलब कि हो सकता है तो मतलब रिजल्ट है, नहीं तो उससे पहले रिजल्ट आने के बहुत कम चांसेस है। बात करते हैं यहाँ पर जीडी के Syllabus के बारे में, तो मैथ और फिजिक्स इसमें सिर्फ है, लेकिन इसमें दो एग्जाम होंगे। एक तो आप लोग को आ, मतलब कि सेक्शन वन, ठीक है, यहाँ पर देख सकते हो, ये इसमें 50 मार्क्स के और 30 मार्क्स के और 50 मार्क्स टोटल यहाँ पर देख सकते हो। तो इसके 50 मार्क्स के पेपर होते हैं, इसमें 20 और इसमें 17, और ये सिर्फ और सिर्फ इसमें ट्वेल्थ के मैथ और फिजिक्स के Syllabus रहते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। तो इसमें टेंथ का Syllabus रहता है और कुछ ज़्यादा नहीं, तो उसी से क्वेश्चन आप लोग को आएंगे। अब देख लेते थोड़ा सा इसमें कि पहले होता था क्या कि जीडी के अंदर आप लोग का सेक्शन वन और सेक्शन टू दोनों मिला के एग्जाम होते थे, क्या इस बार से सिस्टम ये हटा दिया गया क्या? मेरे को लग रहा है जहाँ तक, क्योंकि जीडी को डीवी को यहाँ पर हट यांत्रिक को हटा दिया गया, तो यहाँ पर देखते हैं, पहले तो ऐड हो जाता था यार। बाकी मैं देख लेते हैं थोड़ा सा, यहाँ पर देख लो, नहीं है वो सिस्टम है ही कि आप लोगों को दोनों पेपर देने पड़ेंगे। डी जीडी के लिए जो भरेंगे वो नाविक डीवी का भी देंगे और जीडी का भी देंगे, यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है, ठीक है। तो इतना चीज़ आप लोग का इस बार का Syllabus है, तो सारा Syllabus को यहाँ पर कवर करवाया जाएगा इस चैनल पर, पढ़ाई पढ़ाई भी होगा, तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करके रख सकते हो। और टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया होना तो ज्वाइन कर लेना, लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा टेलीग्राम का, या search कर लीजिएगा टेलीग्राम पे जाके SG STUDY और ज्वाइन हो जाएगा। हर अपडेट नोटिफिकेशन स्टडी मटेरियल के लिए। बाकी आप लोग कमेंट सेक्शन में कुछ भी डाउट है तो पूछ लेना, और इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो जरूर फॉलो कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा इंस्टाग्राम का भी मेरे भाई, तो वहाँ पे जाकर फॉलो कर सकते हो। Second Channel को सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब कर लेना, और इस वीडियो को जितना हो सके उतना आप लोग शेयर करना। मिलते हैं दोस्तों एक और न्यू वीडियो में अच्छे अपडेट के साथ, अच्छे क्लास के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।